हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे ON NATIONAL PREJUDICES। OLIVER GOLDSMITH की बहुत ही इंपॉर्टेंट एसे है ये। इसमें उन्होंने वर्णन किया है कि कुछ लोग, अ, में, कुछ लोगों में बहुत ही विचित्र गुण होता है कि वे अपने कंट्री से तो प्यार करते हैं लेकिन अदर कंट्रीज से नफरत करते हैं। OLIVER GOLDSMITH को भी एक, एक बार ऐसी स्थिति का सामना करना पड़ा था। वे इस प्रकार की जो संकीर्णता है, नैरो माइंडनेस है, उससे वे नफरत करते हैं। उनका मानना है कि हमें अपने आप को विश्व का नागरिक मानना चाहिए, ना कि सिर्फ अपने देश का। चलिए इस एस्से को पढ़ते हैं। As I am one of that sauntering tribe of mortal who spend the greatest part of their time in taverns. चूँकि मैं एक फुर्सत से टहलने वाले वर्ग में से एक हूँ, सांटरिंग ट्राइब ऑफ मॉर्टल, फुर्सत से टहलने वाले वर्ग में से एक हूँ, अपने आप को कहते हैं। Who spend the greatest part of their time in tavern, जो कि अपना अधिकतर समय, greatest part of their time मतलब अधिकतर समय सरायों में, कॉफ़ी हाउसेस में, other place of public resort मतलब और दूसरे सार्वजनिक स्थानों पर बिताता है। I have I have thereby इसलिए, आई हैव मुझे मिला, देयर बाई इसलिए, an opportunity of observing an infinite variety of characters, इसलिए मुझे अवसर मिला, मिलता रहता है कि मैं विभिन्न प्रकार के लोगों के चरित्रों को मैं देखता हूँ, मतलब मैं विभिन्न प्रकार के लोगों को देखता हूँ, लोगों से मिलता हूँ। Which to a person of a contemplative turn is a much higher entertainment, जो कि एक चिंतनशील, कंटेम्पलेटिव मतलब होता है चिंतनशील, जो कि चिंतनशील व्यक्ति के लिए बहुत ही अधिक मनोरंजक होता है। Than a view of all the curiosities of art और नेचर, मतलब, अ, किसी कलाकृति को, प्रकृति को देखकर सुंदर जो हैप्पीनेस मिलती है वो इस प्रकार के व्यक्ति को, चिंतनशील व्यक्ति को विभिन्न लोगों को देखकर मिलती है। In one of these my late ramble, इसी प्रकार मैं एक बार भ्रमण कर रहा था, I accidentally fell into a company of half a dozen gentleman, कि मैं कुछ लोगों में जो है अचानक से मैं उनके कंपनी में उनके बीच का एक हिस्सा बन गया। मैं ऐसे लोगों से मिला, आधे दर्जन लोगों से, who were engaged in a warm dispute about some political affair, जो कि एक बहुत ही राजनीतिक, मतलब रा, कोई राजनीतिक मुद्दे पर बहुत ही गर्म वाद विवाद कर रहे थे। द डिसीजन ऑफ इट, जिसका निर्णय ये हुआ, as they were equally divided in their sentiment, वे समान रूप से जो है भावनात्मक रूप से एक मत रखते थे। They thought proper to refer to me, उन्होंने मुझ पर ये निर्णय करने का मुझे मुझ पर छोड़ दिया, which naturally drew me in for a share of conversation, जिसकी वजह से मैं अपना चाहते हुए मतलब प्राकृतिक रूप से मैं उस कन्वर्सेशन का, उस बातचीत का हिस्सा बन गया। Among a multiplicity of other topics, विभिन्न प्रकार के मुद्दों के अतिरिक्त, we took occasion to talk of the different characters of the several nation of Europe. हमें अवसर मिला यूरोप के विभिन्न राष्ट्रों के लोगों के चरित्रों पर बात करने का। When one of the gentlemen cocking his hat and assuming such as such an air of importance as if he had possessed all the merit of the English nation. एक जेंटलमैन ने अपने टोपी को हिलाते हुए इस प्रकार से दिखाया अपने महत्व को, जैसे कि मानो कि ही हैड पॉजेस मतलब उन्होंने धारण किया हो मेरिट मतलब कि गुण, संपूर्ण इंग्लिश राष्ट्र का उन्होंने गुण अपने अंदर धारण किया हो, इस प्रकार उन्होंने दिखाया। डिक्लेयर that, और उन्होंने कहा, इस घोषणा की, कहा दैट कि the Dutch were a parcel of avaricious wretch, Dutch लोग लालची लोगों का जमघट है, डच जो है लालची लोगों का जमघट है। The French a set of flattering sycophant, और फ्रांस के लोग बहुत ही चापलूस और साइकोफेंट मतलब खुशामद करने वाले हैं। That the German were drunken sots, और जर्मन के लोग पियक्कड़ होते हैं, एंड बीस्टली ग्लटन, और बहुत ही ज़्यादा भुक्खड़ होते हैं। And the Spaniard proud haughty and surly tyrant, और स्पेन के लोग घमंडी, नफरत करने वाले और शासक होते हैं। But that in bravery, generosity, clemency, लेकिन बहादुरी में, उदारता में, क्षमाशीलता में, and in every other virtue the English excelled all the rest of the world, और सारे गुणों में, बट लेकिन की बहादुरी में, उदारता में, क्षमाशीलता में, and in every other virtue, और, और विभिन्न गुणों में जो अंग्रेज हैं वो एक्सेल करते हैं, मतलब सबसे अधिक आगे हैं संपूर्ण संसार से। इस प्रकार से उन्होंने अंग्रेज, अंग्रेजों को सबसे अधिक अच्छा बताया। This very learned and judicious remark was received with a general smile of approbation, approbation by all the company. और ये जो विद्वता और जुडिशियस चालाकी पूर्ण जो टिप्पणी थी उसको रिसीव कर लिया गया। जितने भी सामा लोग वहाँ पे बैठे थे उस समय, उन सबने स्माइल के साथ समर्थन करते हुए इसको एक्सेप्ट कर लिया। आल सभी, आई I mean mean, मेरा मतलब है बट योर हम्बल सर्वेंट, मतलब कि राइटर ने नहीं एक्सेप्ट किया। Who endeavouring to keep my gravity as well as I could, मैं जो है अपनी गंभीरता को बनाए रखने का भरसक प्रयास कर रहा था। And reclining my head upon my arm, और मैं रिकलिंग मतलब झुकाना, मैंने झुकाया हुआ था मेरा सर अपनी भुजाओं पर। Continue for some time in a posture, मतलब मैं एक परिस्थिति में, एक स्टेज में मतलब बैठा हुआ था, बिल्कुल हिल नहीं रहा था। ऑफ अफेक्टेड थाटफुलनेस, और मैं ऐसा मतलब शो कर रहा था कि मैं कुछ भी नहीं सोच रहा हूँ, विचार रहित हूँ इस समय। एज if मानो कि I had been musing on something else, और ऐसा शो कर रहा था कि जैसे मैं कुछ और सोच रहा हूँ, मतलब वो जो बात कर रहे हैं उसको मैंने सुना ही नहीं। And did not seem to attend to the subject of conversation, मतलब मैंने जो बातचीत ये चल रही थी उसको मैंने सुना ही नहीं। होपिंग बाय these means, इस आशा से राइटर ऐसा कर रहा था, to avoid the disagreeable necessity of explaining myself, इस आशा से राइटर ऐसा कर रहा था, मैं अपने आप को, जो राइटर है वो अपनी बातों को नहीं रखना चाहता था, क्योंकि जानता था कि ये किसी के द्वारा सहमत नहीं कोई करेगा, इस पर सहमत नहीं होना है। एंड देयर बाय, और इसलिए depriving the gentlemans of this, of his imaginary happiness, वो नहीं चाहते थे कि यदि मैं अपने विचारों को व्यक्त करूँ तो ये जो जेंटलमैन है जो इतने खुश हो रहे हैं, स्माइल कर रहे हैं, इनका इमेजिनरी हैप्पीनेस, काल्पनिक खुशी क्या हो जाए, डिप्राइव मतलब छिन जाए। बट माई स्यूडो पैट्रियोट, मेरे जो नकली देशभक्त थे, had no mind to let me escape, ये मुझे बचने नहीं देना चाहते थे। सो इजली, इतनी आसानी से मुझे छोड़ने वाले नहीं थे। Not satisfied that his opinion should pass without contradiction, वो संतुष्ट नहीं हो रहे थे कि उनके जो विचार है बिना किसी विरोध के कैसे चले जाएं। He was determined to have it ratified by the suffrage of everyone in the company. वो चाहते थे, वो बिल्कुल उन्होंने निश्चय किया हुआ था कि जितने लोग बैठे हैं उन सबसे अपनी बात रेटिफाइड मतलब मनवाई जाए, उन सबसे अपनी बात को मनवाई जाए। By the suffrage of everyone in the company, मतलब सभी लोग जो उस समय बैठे हैं उस कंपनी में सब उस पर अपनी राय को दें। For which purpose addressing himself to me with an air of inexpressible confidence, और इसी उद्देश्य से उन्होंने मेरे तरफ बहुत ही एड्रेस किया, इसी उद्देश्य से कि मैं इस पर अपनी बात को रखूँगा। ही आस्क मी, उन्होंने मुझसे पूछा, if I was not of the same way of thinking, कि क्या मैं उनके ऐसा नहीं सोचता, मतलब मेरे विचार क्या हैं इस बारे में। As I am never forward in giving my opinion, यदि मैं ऐसे कभी भी बढ़कर अपने विचारों को नहीं देता हूँ, अपनी बातों को नहीं रखता हूँ, specially when I have reason to believe, जबकि मुख्य रूप से तब जबकि मेरे पास एक कारण हो, that it will not be agreeable, जो कि मानने वाला नहीं है।
सहमतपूर्ण नहीं है। सो, इसलिए when I am obliged to give it, जब मुझसे अनुरोध किया गया मेरी राय को देने के लिए, I always hold it for a maximum to speak my real sentiment. मतलब जब मुझ पर ऐसा कहा जाता है कि नहीं मुझे देना ही है, अपनी बात को, विचारों को रखना ही है, तो मैं इस पर अपनी रियल सेंटिमेंट ही देता हूँ, मतलब मैं सही बात ही बोलता हूँ। I therefore told him that, मैंने उनसे कहा, इसलिए फॉर माई ओन पार्ट, जहाँ तक मेरा संबंध है, I should not have ventured to talk in such a peremptory strain, मैं साहस नहीं करता हूँ। मतलब इस प्रकार से जब राइटर से ऑब्लाइज किया जाता है कि अपने विचारों को दे, तो वो अपने सही बात ही कहते हैं। इस पर कभी भी वे I should not, I should not have ventured, मतलब मैं साहस नहीं करता हूँ to talk in a such peremptory strain, इस प्रकार का निर्णयात्मक जब मुझ पे निर्णय छोड़ दिया जाता है तो मैं निर्णय देने का साहस अधिकतर नहीं करता हूँ, मैं बचना चाहता हूँ। Unless I had made the tour of Europe, अब कह रहे हैं कि यदि मैंने यूरोप का टूर न किया होता, and examined the manner of the these several nation, और इस प्रकार इन देशों का यदि मैंने अध्ययन न किया होता, विथ ग्रेट केयर एक्यूरेसी, ये बहुत ही मैंने गंभीरता से अच्छे से देखा ना होता लोगों को, that perhaps a more impartial जज would not scruple to affirm that the Dutch were, कहते हैं कि यदि मैंने जो है देखा ना होता, निरीक्षण ना किया होता लोगों के व्यवहारों का इन देशों के बहुत ही ध्यान से, तो शायद मैं इस बात को नहीं कह पाता। और यदि कोई इम्पार्शियल जज करे, निष्पक्ष निर्णय करे, तो शायद वो स्वीकार नहीं करेगा इस बात को। अब देखिए आगे क्या कहते हैं। Dutch were more frugal and industrious, Dutch के लोग मितव्ययी और परिश्रमी होते हैं। The French more temperate and polite, और फ्रांस के लोग बहुत ही जो है विनम्र होते हैं, दयालु होते हैं। The German more hardy, patient of labour fatigue, और जर्मन के लोग बहुत ही धैर्य वाले होते हैं, परिश्रमी होते हैं, मेहनती होते हैं। And Spaniard more staid and sedate, और स्पेन के लोग बहुत ही गंभीर होते हैं, शांत होते हैं और गंभीर होते हैं। देन द इंग्लिश, अंग्रेजों की अपेक्षा।
Who though undoubtedly brave, अंग्रेज जो है निसंदेह, अब देखिए क्या कह रहे हैं, अभी तक तो इन्होंने सब कहा कि ऐसे होते हैं वैसे होते हैं, अब क्या कह रहे हैं, अनडाउटेबली मतलब निसंदेह ब्रेव होते हैं अंग्रेज, जेनरस होते हैं, उदार होते हैं, were at the same time rash, लेकिन फिर भी मतलब वो जेनरस हैं, ब्रेव हैं, लेकिन रैश होते हैं, हेड स्ट्रांग होते हैं, इम्पेचुअस होते हैं, मतलब बहुत ही तेज़ी से हेड स्ट्रांग, तेज़ी से गुस्सा करने लगते हैं, अधीर होते हैं, too apt to be elated with prosperity, और प्रॉस्पर्टी जब उनके पास होती है तो बहुत ही खुश हो जाते हैं, मतलब समृद्धि में अपने, but and to despond in adversity, लेकिन जब उनका विपरीत समय आता है, दुख के समय में वो निराश हो जाते हैं, डिस्पोंड होते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो लंबा हो रहा है, अब मैं इसका सेकेंड पार्ट लेकर के आऊँगी। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकॉन प्रेस करिए और अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करिए। Thank you for watching me.